रोस्टिंग रोस्टिंग रोस्टिंग, भाई साहब क्या रोस्ट एपिसोड था, मजा आ गया देख के। आज सुबह ही जैसे मैंने अपना फोन खोला और मुझे रोस्ट एपिसोड दिखा, मजा आ गया। और अगर रोस्टिंग की बात करें तो देखो मुनव्वर एक अच्छे खासे रोस्टर हैं, वो अच्छे खासे स्टैंड अप कॉमेडियन हैं। जैसे कि Salman Khan ने इनको बोला था कि भैया माइक के आगे खड़े होके तो तुमने किस किस की नहीं बजाई, लेकिन अपने लिए अभी तक तुमने किसी की नहीं बजाई। तो कुछ उसी अवतार में नजर आए हैं munawar Faruqui अपने ओल्ड वाले अवतार में, क्योंकि मुझे लगता है कि इस तीन महीने की जर्नी में वो अपना ओल्ड वाला अपना अवतार ही भूल चुके हैं कि वो स्टैंड अप कॉमेडियन भी हैं, और जब खड़े होते हैं माइक पकड़ के तो अच्छे खासों की लेनी देनी कर देते हैं। तो इतना बढ़िया रोस्ट उन्होंने किया। ज्यादातर वो रोस्ट जो था वो विक्की भैया के ऊपर और अंकिता के ही आजू बाजू घूमता था, जिसको विक्की भैया तो बहुत सपोर्टिंगली लेते हुए नजर आए, बहुत क्लैप कर रहे थे, बहुत खुश हो रहे थे। लेकिन वहीं पे Ankita Lokhande का मुंह एकदम सड़ा हुआ था, उसका बस चलता तो वो वहीं से कब की उठ के निकल लेती, उससे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो इसको कहते हैं पेशेंस की कमी। हमें लगता था कि Ankita Lokhande जो है अपने पति से ही बजती रहती है, पति से ही बजती रहती है, लेकिन जिस तरीके का इसका तीन चार दिन से नेचर सामने आया है ना, इनके अंदर पेशेंस लेवल बिल्कुल जीरो है। ये किसी को बोल दें जस्टिफाई है, किसी और का मजाक बन रहा हो ये खूब हंसेंगी, खूब पार्टिसिपेट करेंगी, but when it comes to her और कोई चीज इनके अराउंड सराउंड घूमे, ये उस चीज को बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं कर पाती हैं। रोस्टिंग का मतलब ही एक दूसरे की इंसल्ट करना होता है, इस चीज से बखूबी सब वाकिफ होते हैं, लेकिन अपने ऊपर ली हुई इंसल्ट Ankita Lokhande से बर्दाश्त नहीं हुई। इतना सड़ा हुआ मुंह बनाया और कह रही है I am not liking it, I am not liking it. भैया चाहे तुम इसे लाइक करो चाहे ना करो, पर ऑडियंस ने भाई साहब जो लाइक किया है ना, वो तालियों की आवाज सुन के मजा आ गया। ऑडियंस छोड़ो, इनके खुद के पति ने उनकी रोस्टिंग को इतना ज्यादा लाइक किया है। उन्होंने अपने आप को भी लिया भैया, अपने आप की भी रोस्ट करी है। सारे घर के कंटेस्टेंट के साथ साथ उन्होंने अपने आप की रोस्ट करी भी है और अपने ऊपर रोस्ट बर्दाश्त भी करी है, क्योंकि जब उनके ऊपर शायरी मारी गई थी, नई भाभी कितनी भाभियां और हैं, समथिंग लाइक that, तो उन्होंने उसको भी हंस के बहुत पॉजिटिवली लिया। लेकिन Ankita Lokhande मुझे लगता है सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कुछ ज्यादा ही अपने साथ लेके बैठी हुई है, या इनके साथ क्या प्रॉब्लम है समझ में आता नहीं है। ये तीन चार दिन से बहुत ज्यादा चीजें जो है ना अजीब सी कर रही हैं, जो कि इनकी पर्सनालिटी पे देखने में हम लोगों को भी यहाँ से बड़ा अजीब लग रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग भी अंकिता को पसंद करते हैं एंड I am sure आप में से बहुत लोग भी पसंद करते होंगे। लेकिन अब जो डे बाय डे उनकी हरकतें हो रही हैं, इससे वो बहुत इरिटेटिंग लगने लगी हैं। पहले आधी दुनिया सिर्फ Vicky jain की गलती निकालती थी कि Vicky jain ऐसा, Vicky jain वैसा, लेकिन अगर देखा जाए तो Ankita Lokhande और Vicky jain दोनों अलग अलग पर्सनालिटीज हैं और दोनों के नेचर बहुत डिफरेंट है और दोनों को चीजों को लेने का तरीका बहुत डिफरेंट है।
क्योंकि सपोर्टिंग तरीके से लिया है यहाँ पे Vicky jain ने पूरा रोस्ट, जबकि Vicky jain के ऊपर वो रोस्ट था, मनारा के ऊपर था, मनारा भी हंस रही थी, Vicky jain भी हंस रहा था, लेकिन उन चीजों को दिल पे लेके चली गई है Ankita Lokhande. हर चीज के अंदर इतना सीरियस नेचर दिखा देना, लेकिन जब वही रोस्ट किसी और कंटेस्टेंट के लिए हो रहा है तो वहां पे आप Ankita Lokhande के चेहरे पे मुस्कान देखना। तो अपने ऊपर चीजें लेनी ना उनको आ ही नहीं रही है। उन्हें लगता है कि मेरे को कोई कुछ ना बोले, मैं जो कर रही हूं वो राइट है, मैं जैसा बोल रही हूं वो राइट है, मुझे कोई गाइड ना करे, लेकिन मैं गाइड करती रहूं। मैं मुझे गलत सुनना नहीं है लेकिन मुझे गलत बोलना है, मुझे गलत देखना नहीं है लेकिन मुझे गलत में मजे जरूर लेने हैं। तो ये कुछ इस तरीके का सिनेरियो Ankita Lokhande का चल रहा है, जो कि देखने में मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि भैया तुम बिग बॉस के घर के अंदर हो, वहां इनकी वजह से बेचारी इनकी सास इतनी ज्यादा ट्रोल हो रही है। मुझे लगता है कि अभी तक के बिग बॉस के सीजन में इतनी ज्यादा फुटेज, इतनी ज्यादा लाइमलाइट तो किसी भी फैमिली के मेंबर को नहीं मिली होगी जितनी लाइमलाइट, मेरे को तो ऐसा लगता है Ankita Lokhande से भी कई ज्यादा लाइमलाइट इनकी सास बटोर चुकी है, क्योंकि उस बंदी ने भी वहां पे जाके जो चीजें फील की होंगी उसके हिसाब से बोली। उनको शायद मैनिपुलेशन नहीं आती है, वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, उनको जैसा फील हुआ उन्होंने वो चीजें बोल दी, क्योंकि शायद हो सकता है कि अंकिता का यह बिहेवियर उन्होंने भी बाहर देखा ना हो और जो बिहेवियर उनके आगे एकदम से आ गया तो उनके लिए भी वो डाइजेस्ट करना मुश्किल है, क्योंकि हो सकता है कि उसकी सास ने हमेशा अंकिता को हाँ जी हम्म, हम्म ये करते हुए देखा हो। ये रियलिटी तो घर के अंदर जाने के बाद उन्हें पता चल रही है ना कि वो उनके बेटे को लात भी मार सकती है या वो उनके बेटे के साथ इस तरीके से बात भी कर सकती है। बार बार बेटे को इस बात की धमकी देना कि मैं बाहर जाकर रिश्ता तोड़ दूंगी, कितनी बार हिंट दोगे? मतलब एक शादीशुदा इंसान के मुंह से मैं ये वंडर होती हूँ कि ये रिश्ता तोड़ने वाली बात निकल कैसे जाती है। शादीशुदा जिंदगी को गुड्डे गुड़िया का खेल बना के रखा हुआ है कि अगर किसी खेल में मैं हार गई या तू जीत गया तो भैया खेल के साथ साथ ये रिश्ता भी टूट जाएगा। कुछ इस तरीके का नेचर यहाँ पे अंकिता का निकल के आ रहा है और वहां पे पूरी की पूरी विलन इनकी सास बन चुकी है, जबकि पूरी गलती उनकी नहीं होगी। वो बहुत प्यार करती है अंकिता को, उन्होंने एक्सेप्ट किया है उसको, लेकिन कुछ चीजें उन्होंने फ्लो फ्लो में ऐसी बोल दिया, ये बोल दिया, उन्हें मैनिपुलेशन नहीं आई, चीजों को सजा धजा के बोलना नहीं है, जिसकी वजह से वो एक वैम्प वाली सास के रूप में दुनिया में दिख गई हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो अंकिता ने भी शो के अंदर कोई अच्छी झंडे नहीं गाड़े हैं, उन्होंने वो डिसरिस्पेक्ट करी है। नो डाउट कि इनके हस्बैंड के अंदर भी प्रॉब्लम है, लेकिन प्रॉब्लम हर इंसान के अंदर होती है। अगर लड़के के अंदर प्रॉब्लम दिख रही है तो लड़की के अंदर भी इक्वल प्रॉब्लम है। बस रीजन ये है कि उस लड़की की प्रॉब्लम लास्ट तक अब धीरे धीरे सामने आ रही है और अभी तक सिर्फ लड़के की प्रॉब्लम दिख रही थी कि टाइम नहीं दे रहा है, बात नहीं कर रहा है, क्योंकि वो लड़का इसी माइंडसेट के साथ आया था कि मुझे मौका मिला है बिग बॉस में जाने का, मुझे यहाँ पे अपनी पर्सनालिटी दिखानी है, अपना गेम खेलना है, अपने आप को प्रूव करना है। वहीं पे तो अंकिता शायद इस माइंडसेट के साथ आई थी कि मैं हस्बैंड के साथ जा रही हूँ तो मेरे पास ये हस्बैंड वाला ही प्लस पॉइंट होगा। वो उसको डोमिनेट करने की शायद कोशिश कर रही थी कि ये मेरे हिसाब से खेलेगा, जैसा मैं बोलूंगी वैसा करेगा, लेकिन वहां पे विकी अपनी पर्सनालिटी दिखाने के चक्कर में इन दोनों के बीच में जो है डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, इन दोनों के बीच में बन नहीं रही है क्योंकि वो अपनी पर्सनालिटी दिखाने में बिजी है और अंकिता चाहती है कि वो सिर्फ और सिर्फ इसी के चारों तरफ घूमता रहे। हो सकता है रियल लाइफ में घूमता भी होगा बॉस, लेकिन बिग बॉस के घर में अगर वो इनके आजू बाजू ही घूमता रहता ना, अब तक तो वो शो से कब का बाहर हो चुका होता। वो तो उसने अलग अलग जगह पे बॉन्ड्स बनाए हैं, अपनी अलग अलग जगह पे पर्सनालिटी दिखाई है, इसीलिए वो अभी तक सरवाइव भी कर रहा है, वरना वो शो से कब का आउट हो चुका होता अगर इन्हीं के चारों तरफ वो घूमता रहता। तो कुछ इस तरीके का आज एपिसोड में देखने को मिला है। आप भी कमेंट सेक्शन में बताना कि Ankita Lokhande को आप लोग पसंद करते हैं और आप लोग चाहते हैं कि वो बिग बॉस की विनर बने, और आप, आपका अगर कोई फेवरेट कंटेस्टेंट है तो वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।